अरे भैया मुझे एक बात बताओ आदित्य चोपड़ा, क्या सारा जो मिर्च मसाला है, सारा जो एक्शन है वो एक ही मूवी में डाल दोगे या फिर पठान टू या फिर पठान वर्सेस टाइगर के लिए भी कुछ छोड़ोगे? हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका, स्वागत है आपका एनटीआर, माफ़ करना जूनियर एनटीआर और superstar junior NTR and Hrithik Roshan, superstar Hrithik Roshan की दोस्तों ये मच एंटिसिपेटेड और much hype movie War two के एक और ज़बरदस्त एपिसोड में काफ़ी सारे लोग War 2 का अपडेट मांग रहे हैं और माफ़ करना भाई, यहाँ कह सकते हैं कि दोस्तों थोड़ा बिजी था तो अपडेट आ नहीं पाया, लेकिन जो अब यहाँ पे इस वीडियो में दोस्तों आपको बातें पता चलेंगी, हालांकि थोड़ा लेट ज़रूर हुआ हूँ, थोड़े एक्स्ट्रा ही गाइस बातें पता चलेंगी। यहाँ पे जो अपडेट आपको अभी तक मिला भी नहीं होगा, हालांकि पुराने अपडेट्स भी देंगे जो हमने कवर नहीं किया है। तो उससे पहले एक बहुत ज़बरदस्त सीरियस बात करनी है कि भाई लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही हर वीडियो मिलते रहे। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. दरअसल गाइस देखो, बात ऐसी है कि अगर हम लोग इंडिया के अंदर एक्शन मूवीज़ की बात करते हैं और अगर हम लोग कोई प्रोडक्शन हाउस को चुनते हैं कि कौन प्रोडक्शन हाउस सबसे अच्छा एक्शन मूवी बनाता है, तो भाई यहाँ पे तो स्पाई यूनिवर्स चला रहे हैं भाई आदित्य चोपड़ा, वाई आर एफ यूनिवर्स। और पठान को देखने के बाद दोस्तों मैंने कहा कि यार क्या लाजवाब एक्शन है। इवन टाइगर थ्री के एक्शन को देखने के बाद तो होश उड़ गए, हॉलीवुड मूवी देख रहे हैं ऐसा फील आ रहा था। तो गाइस मैंने सोचा जब पठान देखने के बाद कि यार अगर साउथ का कोई स्टार इसमें हो तो मज़ा ही आ जाएगा, और साउथ में भी एनटीआर हो, क्योंकि गाइस इस बंदे की जो हिंदी है ये बहुत अच्छी है। इवन इनकी एक्टिंग भाई नेचुरल लगती है। हालांकि और भी कई स्टार्स की एक्टिंग नेचुरल लाइक अल्लू अर्जुन, रामचरण, प्रभास, लेकिन भाई कहने की बात यहाँ पे ये है कि इनकी गाइस अगर आप लोग ट्रिपल आर में एक्टिंग देखो, रामचरण के फैंस थोड़ा नाराज़ होंगे, लेकिन गाइस उनकी एक्टिंग नेक्स्ट लेवल थी। इवन ऑस्कर विनिंग एक्टिंग थी उनकी। वो जो गाइज बांध के मारते हैं जब रामचरण, वो वाला सीन आप लोग देखना, आंखों में आंसू आ जाएंगे। तो भाई ये बंदा मतलब क्या कुछ नहीं करता गाइस। तो यहाँ पे बहुत अच्छा गाइस कह सकते हैं कि फैसला है आदित्य चोपड़ा के, इनको वार में लिया है। अब यहाँ पे स्पाई यूनिवर्स की गाइस कह सकते हैं कि आ, मतलब चार चांद लग गया स्पाई यूनिवर्स में। <laughs> बहरहाल तो आदित्य चोपड़ा को वैल्यू पता है एनटीआर का क्या है, किस लेवल के वो स्टार हैं और वो क्या कर सकते हैं। क्योंकि भाई पठान में अगर हम लोग देखें जो कलेक्शन हुआ है साढ़े दस, साढ़े दस नहीं, एक हज़ार पचास करोड़, साउथ का कंट्रीब्यूट दोस्तों बहुत कम था, और because इसलिए क्योंकि उसमें साउथ का कोई स्टार नहीं था जी गाइस। तो और आप लोग वो देखो फिर जवान में साउथ के कुछ स्टार, साउथ के डायरेक्टर थे, तो कितनी अच्छी कमाई दोस्तों साउथ की तरफ से भी हो गई थी। नेट में शायद सत्तर अस्सी करोड़ आ गया था, ग्रॉस हंड्रेड करोड़ तो हो ही गया था। तो कहीं ना कहीं दोस्तों यहाँ पे एनटीआर के आने से मुझे लग रहा है कि अगर मूवी बहुत अच्छी निकलती है कि निकलती है तो साउथ की तरफ से न केवल तेलुगु, तमिल, मलयालम, कन्नड़ा, इवन ओवरसीज में भी भाई एनटीआर के <laughs> भाई ट्रिपल आर के बाद तो बहुत ज़्यादा फैंस बन चुके हैं। तो यहाँ पे भाई 2000 करोड़ लोडिंग, भाई मैं ये साफ बोलना चाहता हूँ, वार वन ने जितना कमाया उसे चार गुना दोस्तों कमाएगी। वार वन का शायद 500 करोड़ था, दो दो हज़ार करोड़ से नीचे कुछ भी नहीं सोचना। अभी मैं ये इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि भाई यहाँ पे आदित्य चोपड़ा ने जो प्लानिंग कर रखी है इस मूवी के लिए भाई साहब ज़बरदस्त, जी हाँ भाई ज़बरदस्त। मतलब आपकी इस मूवी में एक्शन की कोई कमी नहीं होगी। यहाँ पे जवान और पठान के एक्शन डायरेक्टर को बुलाया गया है भाई साहब, जो कि भाई हॉलीवुड की मूवीज़ में एक्शन देते हैं अपना, यानी कि स्पायरो भाई। तो भाई इनका जो गाइज यहाँ पे इस मूवी में एक्शन डिज़ाइन जो होने वाला है, ऐसा आपने कभी नहीं देखा होगा भाई। यहाँ पे बताया जा रहा है कि आदित्य चोपड़ा दोस्तों आ, बहुत सारे ऐसे एक्शन सीक्वेंस है उसमें पानी की तरह पैसा बहा बहा रहे हैं और कहीं ना कहीं एक्शन को ऐसा लुक देंगे जो कि आपने किसी मूवी में नहीं देखा होगा। देखो भाई वायरफ का एक्शन है, आंख मूंद के गाइज हमें उनके ऊपर यकीन करना चाहिए। और अब तो एक्शन डायरेक्टर भी कमाल के आ गए हैं, तो यहाँ पे एक चेस जो गाइज एक्शन सीक्वेंस है वो इस मूवी में होगा। इवन ट्रेन एक्शन सीक्वेंस की भी बातें बताई जा रही हैं। वायरफ की मूवीज़ में train action sequence next level में तो दोस्तों मतलब शूट होता है और वो देखने में काफ़ी ज़बरदस्त लगता है। आप लोगों ने यहाँ पे टाइगर की एंट्री वाला ट्रेन वाला सीन तो देखा ही होगा। तो कहीं ना कहीं एक्शन की कोई कमी नहीं होगी। आप लोग बोलोगे तो फिर क्या नया है भाई, एक्शन तो होगा ही, उसी को तो देखने जाएंगे, लेकिन फिर मतलब ऐसा चीज़ जो मतलब मूवी को बवाल कर दे, तो भाई म्यूज़िक। जी हाँ गाइस, इस मूवी में म्यूज़िक बहुत तगड़ा होगा। इवन पठान में तो दो सॉन्ग थे ना, बेशरम रंग और झूमे जो पठान, जितने वो चले थे, जितने वो वायरल होते हैं, उससे भी ज़्यादा ज़्यादा गाइस कह सकते हैं कि वायरल होने वाला है इसका आ, कुछ सॉन्ग। इवन एक सॉन्ग में तो भाई दोनों ही इंटरनेशनल लेवल के डांसर हैं। एक्टिंग एनटीआर अच्छा करते हैं और ऋतिक रोशन भी गाइज एक्टिंग के महारथी हैं, उनकी आप काबिल में एक्टिंग देखना हिल जाओगे गाइज। इवन डांस के मामले में तो भाई ऋतिक को कौन टक्कर दे सकता है, हालांकि नाटू नाटू में दे दिया था भाई यहाँ एनटीआर ने। तो कहीं ना कहीं दोस्तों डांसर भी बहुत खतरनाक हैं, हैंडसम भी काफ़ी अच्छे हैं दोनों ही गाइज कह सकते हैं। वो साउथ के हैंडसम स्टार, ये बॉलीवुड नॉर्थ के। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे एक ऐसा सॉन्ग होगा जो कि नाटू नाटू से भी गाइस नेक्स्ट लेवल का होगा। हालांकि इस मूवी के जो म्यूज़िक दे रहे हैं वो प्रीतम दा दे रहे हैं। अब उनका गाइस जो आइटम सॉन्ग होगा, आइटम ही सॉन्ग होगा जिसमें गाइस ये लोग शायद नाचेंगे, तड़कते भड़कता म्यूज़िक होगा। आ, वो कैसा होगा वो वक्त बताएगा। लेकिन यहाँ पे आदित्य चोपड़ा ने म्यूज़िक के लिए गाइस कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्टली यहाँ पे प्रीतम को बोला है कि यार तगड़ा म्यूज़िक होना चाहिए, बहुत ज़बरदस्त, जो कि किसी भी मूवी का जान होता है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये दो चीज़ है जो कि इस मूवी को ब्लॉकबस्टर बनाएंगे काफ़ी है। इवन गाइज यहाँ पे कल रात को आ, मैं चेक कर रहा था, जो जूनियर एनटीआर है वो मुंबई दोबारा आ चुके हैं, मुंबई वो आ चुके हैं और वो एक बार फिर से गाइस शूटिंग में लग चुके हैं। और मे भी शायद इसकी जो शूटिंग है वायरफ स्टूडियो में चल रही है। अब देखना काफ़ी दिलचस्प होगा कि दोस्तों कि बाहर फॉरेन के आ, आ, मतलब यहाँ लोकेशन में इस मूवी की शूटिंग कब से शुरू होगी। लेकिन अभी वो अपने हिस्से की गाइस शूटिंग कर रहे हैं और कहीं ना कहीं बीच में ऋतिक की भी गाइस कुछ फुटेज लीक हुए। तो कहीं ना कहीं ये जो मूवी है ये बहुत बड़े लेवल की मूवी है, सिर्फ बजट नहीं, इसका हर एक चीज़ नेक्स्ट लेवल का होगा। और आदित्य चोपड़ा इस बार कोई गलती नहीं करेंगे। देखो भाई अगर हम लोग टाइगर थ्री की बात करते हैं तो वो हज़ार करोड़ आराम से कमाती है, उसका एक्शन जिस लेवल का था। बस लास्ट में गाइस वो जो पाकिस्तान में जाके वो जो बवाल हुआ, वो सब चीज़ें शायद लोगों को उतना कनेक्ट नहीं करी। मूवी वो बिल्कुल सही जा रही थी। यहाँ पे इमरान हाशमी की भी एक्टिंग काफ़ी अच्छी थी, लेकिन लास्ट में थोड़ा कुछ अलग होना चाहिए था। कुछ यहाँ पे मे बी शायद इंडिया आ, में वो कुछ करता बॉम्ब ब्लास्ट करके तो फिर वो बचाते, तो मेरे ख्याल से गाइस मामला हज़ार करोड़ चला जाता आराम से, क्योंकि उसके एक्शन लेवल मतलब जो एक्शन सीन है वो आउटस्टैंडिंग के थे गाइस, बहुत अच्छे एक्शन थे। तो मुझे लग रहा है कि यहाँ पे आदित्य चोपड़ा कोई गलती नहीं करेंगे। और क्या यहाँ इंडिया पाकिस्तान का गाइस कुछ ये इशू वगैरह होने वाला है, क्योंकि अब इंडिया पाकिस्तान चीज़ें बोरे हो बोरियत हो गई है। अब मुझे लग रहा है कि शायद इनको रशिया घुसना चाहिए या फिर चाइना में। तो आपको क्या लगता है भाई साहब क्या होगा इस बार? लेकिन यहाँ पे भाई ये जो चीज़ें हैं, जो War 2 के अपडेट्स आ रहे हैं, ये रोंगटे खड़े कर रहे हैं भाई साहब। बाकी गाइस इसके अलावा अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो जूनियर एनटीआर भी इस मूवी के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है। और कहीं ना कहीं अब कुछ लोग मेरे से गाइस ये पूछेंगे क्या ये मूवी हिंदी और तेलुगु दोनों मूवी है? अभी आप लोग बोलोगे यार ये कैसे बात कर रहा है, मूवी हिंदी मूवी है और इसको तेलुगु तमिल मलयालम में कन्वर्ट करके दिखाया जाएगा डब करके। तो गाइस देखो बहुत सी ऐसी मूवी होती है लाइक राधे श्याम, साहो, जिसको एक साथ तेलुगु और हिंदी में डब किया गया था, यानी कि ओरिजिनली लिपसिंग के साथ वो थी वैसी मूवी। तो गाइस यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये मूवी सिर्फ तेलुगु माफ़ करना हिंदी में आएगी, जिसके तेलुगु वर्जन को शायद एनटीआर डब करेंगे, शायद क्या करेंगे ही करेंगे भाई, और हिंदी में तो उनकी आवाज़ होगी ओरिजिनली भी। और मुझे लगता है कि गाइज़ काफ़ी मतलब आपको एक अलग चीज़ <laughs> देखने को मिलेगा भाई। आ, हिंदी जो ये मूवी होगी हिंदी वर्जन में तो भाई 500 करोड़ कमाएगी, इवन हो सकता है कि गाइस 600 करोड़ की शुरुआत यही कर दे अगर पुष्पा नहीं करती है तो। बाकी तो देखते हैं आगे क्या होता है। लेकिन फिर भी गाइस ये जो मूवी जिस लेवल की है, जिस ज़बरदस्त तरीके के गाइस एक्शन होने वाले हैं, सॉन्ग, ये मूवी भाई 2000 करोड़ से तो कुछ भी नीचे नहीं होगा अगर मूवी अच्छी हुई पठान, इवन दोस्तों यहाँ पे War 1 लेवल की हुई तो। क्या कहना है आपका इसमें बताओ। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।